Welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं JSW Steel Limited के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में कंटिन्यूसली एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और JSW Steel में अगर आप एक नए निवेशक हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है इस वीडियो में। और गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर देखो JSW Steel में बैक टू बैक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और गाइस अगर देखा जाए तो इसने जो लेवल्स थे हमारे और जो ब्रेकआउट हमें मिला था उस ब्रेकआउट को भी इसने फेल कर दिया है। ब्रेकआउट हमारा फेल हो गया है गाइस, अब क्या कर सकते हैं, अब किस लेवल पे सपोर्ट ले सकता है, क्या ये रिवर्स होगा, क्या ये ऊपर की ओर जाएगा, तो वो भी देखना होगा गाइस हमें इस वीडियो में, वो भी हम देखेंगे। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो होने वाला है। और गाइस अगर आप इसके शेयर होल्डर्स हो तो बिल्कुल आपके लिए ये भले ही एक बुरी खबर है कि ये स्टॉक नीचे गिरा है, बट स्टॉक में कभी भी तेज़ी आ सकती है गाइस, बट आपको लेवल्स पता होने चाहिए किस लेवल पे क्या कुछ हो सकता है, वो पूरा हम इसमें देखेंगे इस वीडियो में। तो गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर JSW Steel Limited, तो यहाँ पर अगर देखा जाए कहाँ पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है छः सौ तीस रुपये के प्राइस पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ हमें नजर आ रहा है। माइनस पचास रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर यहाँ पर गिरा है। यहाँ पर seven point forty eight percent की गिरावट स्टॉक में नज़र आ रही है। वही गाइस अगर देखा जाए स्टॉक में, यहाँ पर अगर देखो JSW Steel Limited, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था, यहाँ से स्टॉक सपोर्ट लेके ऊपर गया और यहाँ पर भी सपोर्ट लिया और यहाँ से कंटिन्यूसली ऊपर गया और यहाँ पर एक रिजेक्शन मिला। रिजेक्शन मिलने के बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया और फाइनली इसने इस लेवल पे ब्रेकआउट दे दिया। तो ये जब ब्रेकआउट मिला था हम काफ़ी खुश थे और हमें लग रहा था कि स्टॉक अभी यहाँ से रिट्रेस करके ऊपर की ओर जाएगा, बट गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक सीधा डाउन चले गया। तो बिल्कुल मार्केट के साथ स्टॉक मूवमेंट करता हुआ हमें नज़र आ रहा है, मार्केट के साथ स्टॉक मूवमेंट करता हुआ नज़र आ रहा है। और अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर गिर रहा है, स्टॉक यहाँ पर कंटिन्यूसली यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ भी हमें नज़र आ सकता है। तो गाइस सपोर्ट कहाँ पर लिया है, तो इस लेवल पे अगर सपोर्ट लिया है तो स्टॉक यहाँ पर भी सपोर्ट ले सकता है। तो बिल्कुल हमें वेट करना है गाइस यहाँ पर कि क्या कुछ होता है। अगर इस लेवल को एक क्लोज कर देता है तो इसमें एक नीचे की ओर ब्रेकआउट मिलता है, तो हमें बिल्कुल यहाँ पर शॉर्ट सेल करना है और बिल्कुल नीचे की ओर ही स्टॉक जाता हुआ नजर आ रहा है। But guys as a long term के हिसाब से अगर आप एक बिगिनर हो और यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट लेता है तो बड़ा मोमेंट इस पर आ सकता है, एक बड़ा स्पाइक हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। तो गाइस ये जो बातें थी यहाँ पर जो लेवल्स हैं हमने डिस्कस कर लिए, बट सपोर्ट लेंगा तो कहाँ तक जाएगा, सपोर्ट लेंगा तो यहाँ तक तो ये आ ही सकता है, 700 से 720 तक स्टॉक आ सकता है, बट ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर तो हमें अभी कोई भी सपोर्ट लेवल हमने यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमें यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल देखता हुआ मिल रहा है छः सौ तीस रुपये के आस, यहाँ पर छः सौ अट्ठाईस रुपये के आसपास का सपोर्ट लेवल तो हमें देखने को मिल गया है। बट अभी देखेंगे कि कल क्या कुछ स्टॉक में होता है। वही गाइस अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर तो बाईस रुपये अस्सी पैसे तक स्टॉक हमें यहाँ पर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। और गाइस वही अगर देखा जाए 3.49% की गिरावट स्टॉक में नज़र आ रही है। वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ के प्राइस पे, वन मंथ के टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर चौपन रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक गिरा है 8.02% के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर इक्यावन पॉइंट पिचासी रुपये तक स्टॉक गिर गया है माइनस सेवन पॉइंट सिक्सटी परसेंट के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्या फिर स्टॉक ओपन हुआ था, क्या कुछ हाई लगाया था और क्या कुछ लो लगाया है, तो स्टॉक ओपन हुआ था छः सौ अड़सठ रुपये पच्चीस पैसे के लेवल पे, हाई लगाया था स्टॉक ने छः सौ बहत्तर रुपये पचपन पैसे का, लो लगाया था स्टॉक ने छः सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे का। मार्केट कैप 1.51 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से तो इजीली पता चल जाता है कि एक मिड कैप, यहाँ पर एक लार्ज कैप स्टॉक है। और गाइस वही अगर देखा जाए पी रेशियो तो यहाँ पर सेवन पॉइंट सिक्सटी परसेंट, ये सेवन पॉइंट सिक्स थ्री का पी रेशियो भी है। और डिविडेंड की अगर बात करें तो 1.03% का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। तो डिविडेंड के मामले में भी स्टॉक दमदार ही है गाइस। वही अगर देखा जाए तो स्टॉक में क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है, तो गाइस स्टॉक ओपन हुआ था यहाँ पर छः सौ अड़सठ रुपये पच्चीस पैसे के लेवल पे, हाई लगाया था स्टॉक ने छः सौ बहत्तर रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया है स्टॉक ने छः सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे का। मार्केट कैप अगर देखा जाए वन पॉइंट, यहाँ पर हमने मार्केट कैप अभी देख लिया है। और अगर देखा जाएगा यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का है और फिफ्टी टू वीक्स का लो, फिफ्टी टू वीक्स का है कि अगर बात करें तो सात सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे के आसपास का यहाँ पर हाई हमें देखने को मिल रहा है। लो की अगर बात करें तीन सौ छत्तीस रुपये का लो भी हमें देखने को मिल रहा है। वही गाइस अगर देखा जाए रेजिस्टेंस लेवल, तो रेजिस्टेंस लेवल को अगर देखें तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल छः सौ सत्तासी रुपये तिहत्तर पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल छः सौ चौरानवे रुपये सत्तानवे सत्तावन पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल सात सौ एक रुपये तैंतीस पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल अगर देखें छः सौ चौहत्तर रुपये तेरह पैसे के आसपास का फर्स्ट सपोर्ट लेवल दिख जाएगा, सेकंड सपोर्ट लेवल छः सौ उनसठ रुपये सैंतीस पैसे का दिख जाएगा और थर्ड सपोर्ट लेवल छः सौ साठ रुपये तिरपन पैसे के आसपास का दिखाई दे रहा है। वही गाइस अगर देखा जाए प्राइस परफॉर्मेंस क्या कुछ है तो फर्स्ट यहाँ पर अगर देखा जाए वन वीक का प्राइस परफॉर्मेंस तो minus three point thirty seven percent के आसपास का है। वन मंथ का अगर देखा जाए minus nine point forty six percent के आसपास का है। थ्री मंथ्स का अगर देखा जाए minus six point forty five percent है। ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए sixty two point thirty six percent के आसपास का है। और अगर देखा जाएगा इसे यहाँ पर वन ईयर का तो यहाँ पर प्लस में आपको देखने को मिल रहा है कितना प्लस है seventy five point zero one percent के आसपास का। और थ्री ईयर्स का अगर देखा जाए ninety seven point ninety four percent के आसपास का प्लस में दिख जाएगा। वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी क्या कुछ है ट्रेड वैल्यू अगर देखा जाए तो 92 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है। यस्टरडे की अगर बात करें तो 30 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 10 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए तो 53 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू, 15 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ का, वन मंथ का एवरेज अगर देखा जाए तो 37 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है, वन इलेवन लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी क्या कुछ है हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए। अब गाइस बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से क्या कुछ कहा जा रहा है। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर 71% लोगों का बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल है, बिल्कुल बाय कॉल है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर 8% लोगों का यहाँ पर सेल कॉल है यहाँ पर। और अगर देखा जाए 21% लोगों का यहाँ पर होल्ड कॉल भी दिया जा रहा है। तो होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, सेल के लिए भी कहा जा रहा है और देखा जाए तो बाय के लिए भी यहाँ पर कहा जा रहा है। तो गाइस वही अगर देखा जाए रेवेन्यूज़ की बात, तो रेवेन्यू अगर देखा जाए 2017 का तो 55,604 करोड़ का रेवेन्यू है 2017 में। 2018 का रेवेन्यू अगर देखा जाए तो यहाँ पर 70,225 करोड़ है। 2019 का रेवेन्यू अगर देखा जाए तो 84,757 करोड़, 2020 का रेवेन्यू 73,326 करोड़ और 2021 का जो रेवेन्यू है वो है 79,839 करोड़। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए रेवेन्यूज़ तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यूज़ अगर देखें तो काफ़ी तगड़े तरीके से यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट इस साल काफ़ी तगड़ा बढ़ा है। देखा जाए 2017 का नेट प्रॉफिट अगर देखें तो यहाँ पर तीन हज़ार चार सौ चौपन करोड़, 2018 का नेट प्रॉफिट छः हज़ार इकहत्तर करोड़, 2019 का नेट प्रॉफिट है सात हज़ार पाँच सौ चौपन चौपन करोड़, 2020 का नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए 4009 करोड़ है और 2021 का नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए सात हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ के आसपास का दिख जाएगा। तो नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो नेट प्रॉफिट भी ईयर ऑन ईयर बढ़े ही है। साथ ही गाइस अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न तो 44.09% की जो होल्डिंग है वो है यहाँ पर प्रमोटर्स की, एफआई की जो होल्डिंग है 12.17% की और जो डीआई की होल्डिंग है 8.56% और जो पब्लिक होल्डिंग है 34.8% के आसपास की। और अदर्स की अगर बात करें 0.38% की होल्डिंग अदर्स की भी दिख जाएगी। सो गाइस यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमने देख लिए हैं और काफ़ी कुछ बातें हमने इस वीडियो में की हैं। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.